किस दिन कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए? शास्त्रों के निसार सप्ता के अलग-अलग दिनों में अलग-अलग दिशाओं में शूल बताए गए हैं। दिशाशूल एक ऐसा अशुब योग है जो उस संबंधित दिशा में यात्रा करने पर बाधाएं या काम के बिगड़ने के बारे में बताता है बताने कि सुमवार और शनिवार के दिन पूर्प दिशा में दिशाशूल माना जाता है वहीं अगर बहुत जरूरी काम हो तो सुमवार को दरपन देखकर और शनिवार को अद्रक या काली उड़त की दाल खाकर ही यात्रा पर जाएं वहीं मंगलवार को उत्तर दिशा और उत्तर पश्चम कोन में दिशाशूल माना जाता है लेकिन अगर किसी जरूरी काम से आपको इस दिन इस दिशा में यात्रा करनी पढ़ जाएं तो घर से थोड़ा सा गुड़ खाकर निकलें बुद्वार के दिन उत्तर और उत्तर पूर्व कोन में दिशाशूल होता है अगर इस दिन ग्यात्रा करना जरूरी हो तो घर से निकलने से पहले तिल या धनिया खा कर निकलें इसी के साथ गुरुवार को दक्षन दिशा में दिशाशूल माना जाता है अगर फिर भी जरूरत पढ़ने पर यात्रा करनी पढ़ जाए तो उपाई की तोर पर दही खा कर घर से बाहर जाए इसके लावर शुकरवार और रविवार को पश्चिम दिशा और दक्षन पश्चिम कोड में दिशाशूल होता है लेकिन अगर जाना पढ़ जाए तो शुकरवार को जोखा कर यात्रा के लिए निकले और रविवार को घर से दलिया या फिर खी खा कर निकले इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद